Hello learners, welcome to ias MARATHON and yes, I am back with a new lesson. Last lesson में चैप्टर 12 तक कंप्लीट कर चुके हैं हम laxmikant का। अब जो है हमको चैप्टर 13 करना है, वो है फेडरल सिस्टम। लास्ट लेसन में जिस तरीके से मैंने आपको बताया कि मोर और लेस मेंस के पर्सपेक्टिव से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये वाले लेक्चर्स, ठीक। अब ये भी उसी तरीके का है, यहाँ पर भी आपको जो है बहुत ही general understanding but, but important है मेंस के लिए, क्योंकि आंसर्स के लिए आपको जो पॉइंट ड्रॉप करने हैं और जो मेन आइडिया, सेंट्रल आइडिया रहेगा कॉन्सेप्ट का, वो आपको यहाँ पे पता चलेगा, ठीक। सो यस, स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। देखो फेडरल सिस्टम, फेडरल सिस्टम हम यहाँ पर पढ़ेंगे आज चैप्टर 13। अ, देखो पॉलिटिकल साइंटिस्ट जो है वो, वो बेसिकली उन-, उन्होंने, अ, गवर्नमेंट्स को दो तरीके की, अ, क्लासिफिकेशन किया है, एक यूनिटरी एंड फेडरल, एक यूनिटरी और एक फेडरल है। उनका बेसिस है कि जो नेशनल गवर्नमेंट है, सेंटर की जो गवर्नमेंट है, उसका क्या रिलेशन है रीजनल गवर्नमेंट्स, यानी कि जो स्टेट की है, ठीक है, और या डिस्ट्रिक्ट या फिर हम कहते हैं जो विलेज लेवल की गवर्नमेंट्स है। सेंटर और रीजनल लेवल की अगर हम बात करें तो क्या रिलेशन है उसको मद्देनजर रखते हुए यहाँ पर यूनिटरी एंड फेडरल फीचर यहाँ पर बनाए गए, राइट। आ, बहुत ही जनरल सी चीज़ें अगर हम देखें तो यूनिटरी गवर्नमेंट क्या होती है, वो जो सारी पावर जो जिसके सेंटर के पास रहती है, ठीक है, नेशनल गवर्नमेंट के पास है। अगर, अ, स्पेशली अगर कहेंगे तो फाइनेंशियल जितनी भी पावर्स होती हैं वो सेंटर के पास रहती है, अ, ठीक है। दूसरी तरफ हम बात करें फेडरल गवर्नमेंट की, तो फेडरल गवर्नमेंट में जो पावर्स है ना, हर तरीके की पावर, चाहे वो पॉलिटिकल हो चाहे वो आपके फाइनेंशियल हो, हर तरीके की, वो डिवाइडेड रहती है नेशनल एंड जो रीजनल गवर्नमेंट है उसके अंदर बाय द कॉन्स्टिट्यूशन इटसेल्फ। इन दोनों का अपना अपना ज्यूरिसडिक्शन होता है। ये हम फेडरल की बात करें, फेडरल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट की, है ना, और वो इंडिपेंडेंटली उस, उस अपने, अ, जो ज्यूरिसडिक्शन है उसके अंदर काम कर सकती हैं फेडरलिस्ट, जिनके बारे में हम आगे डिस्कस करेंगे, है ना। अब देखो ब्रिटेन, फ्रांस हुआ, Japan, China, Italy, Belgium, Norway, Sweden, Spain, ये सब यूनिटरी मॉडल ऑफ गवर्नमेंट है। चाइना, चाइना को तो, अ, आप जो है गलती मत करना कभी, डेमोक्रेसी चाइना नहीं, China is not at all a democracy. उसने बस, अ, मास्क पहना हुआ है डेमोक्रेसी का, but it, it is not at all a democracy, ठीक है, डिक्टेटरशिप, अ, बोल सकते हो आप, ठीक है। सो वाइल यूएस, स्विट्जरलैंड और, अ, आपके जो ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, रशिया, ये सब जो है वो यहाँ पर फेडरल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है इंडिया, है ना। So, uh, federal form of government की अगर हम बात करें तो इस मॉडल के अंदर नेशनल गवर्नमेंट को फेडरल गवर्नमेंट बोल, बोला जाता है, सेंट्रल गवर्नमेंट बोला जाता है, है ना। सो, uh, यस, सो फेडरेशन का मतलब क्या होता है? देखो फेड, एक होता है फेडरेशन, एक होता है कॉन्फेडरेशन। अब इसके मतलब मैं आपको आगे बताऊंगा, फिलहाल फेडरेशन समझो। फेडरेशन लैटिन वर्ड से निकला है, uh, फोर्डस, ठीक है। अब इसका मतलब है ट्रीटी एंड एग्रीमेंट, किन के बीच में, अभी बताया मैंने। ये ऐसा फेडरेशन है जिसके, ऐसा पॉलिटिकल सिस्टम है जिसके अंदर ट्रीटी की जाती है, कि एग्रीमेंट किया जाता है बिटवीन द वेरियस यूनिट्स, जैसे कि आपके national level government, federal government and state level regional governments, ठीक है। So the unit of federation are known by the various name, जैसे कि स्टेट वो है कैंटन्स, कैंटन स्विट्जरलैंड में बोलते हैं, प्रोविंसेस कनाडा में बोलते हैं, और रिपब्लिक्स चाइना में बोलते, आपके रशिया में बोलते हैं, राइट। अब यहाँ पर, अ, कंपेयर किया गया यूनिटरी एंड फेडरल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट को। यहाँ पर जो है डुअल गवर्नेंस रहती है, यहाँ पर सिंगल गवर्नमेंट रहेगी, रिटर्न कॉन्स्टिट्यूशन होता ही होता है, यहाँ पर हो सकता है और नहीं भी हो सकता रिटर्न, जैसे कि फ्रांस में रिटर्न है और अनरिटर्न है ब्रिटेन में। चलो मुझे बताओ फ्रांस का <laughs> जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो कितनी बार लिखा गया है और सबसे पहली बार कब लिखा गया था, ठीक है, मुझे बताना, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत इंटरेस्टिंग भी है। अब यहाँ पर जो, जो है नेक्स्ट है कि इसके अंदर पावर डिवाइड रहती है, ठीक है, डिवीजन ऑफ पावर रहता है यहाँ पर नेशनल एंड रीजनल के बीच में। यहाँ पर कोई डिवीजन ऑफ पावर नहीं है, कुछ नहीं, बस जो सेंट्रल ने बोल दिया वही है। सुप्रीमेसी ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन रहती है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये वाला। यहाँ पर कॉन्स्टिट्यूशन सुप्रीम हो सकता है जैसे कि जापान है, बट यहाँ पर, अ, सुप्रीम हो भी नहीं सकता, ठीक है। क्या आपका कॉन्स्टिट्यूशन, जैसे कि ब्रिटेन, ब्रिटेन में क्या सॉवरेन है और सुप्रीम है, पार्लियामेंट, पार्लियामेंट ने जो बोल दिया वही है, ठीक है। सो रिजिड कॉन्स्टिट्यूशन, अ, रहता है, ठीक है, अ, जो हमारी फेडरल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है। यहाँ पर कॉन्स्टिट्यूशन रिजिड भी हो सकता है और फ्लेक्सिबल भी हो सकता है, जैसे ब्रिटेन में। इंडिपेंडेंट जुडिशरी होती है, यहाँ पे जुडिशरी इंडिपेंडेंट भी हो सकती है और नहीं भी हो सकती है, ठीक है। सो है ना, यहाँ पर बाई कैमरल लेजिस्लेचर होती है और यहाँ पर बाई कैमरल लेजिस्लेचर भी हो सकती है, यूनिक कैमरल भी हो सकती है, जैसे चाइना है, और ठीक है, यहाँ और जैसे आपके ब्रिटेन है, यहाँ पर बाई कैमरल है। चाइना की जो यूनिकैमरल लेजिस्लेचर है उसको क्या बोलते हैं मुझे नीचे बताओ, ठीक है, बहुत ही इंटरेस्टिंग है, आपको जो है आंसर करना है नीचे। अब एक फेडरेशन का निर्माण कैसे होता है, ठीक है, बनाई कैसे जा सकती है, तो बहुत ही सिंपल है, है ना, कहना बहुत आसान है, बट, अ, इसके पीछे लाखों लोगों का स्ट्रगल है, ठीक है। सो दो तरीके से बनाई जा सकती है। पहला होता है the way of the way of integration और दूसरा होता है द वे ऑफ डिसइंटीग्रेशन, ठीक है। तो दोनों से आप फेडरेशन बना सकते हैं। फर्स्ट केस में जैसे कि आपके, अ, मान लीजिए कोई मिलिटरीली वीक है या फिर इकोनॉमिकली बैकवर्ड स्टेट है, वो सब क्या करते हैं, काफ़ी सारे वो सब क्या करते हैं अपने, अ, एक, एक बड़ी एक स्ट्रॉन्ग ऑर्गेनाइजेशन बनाते हैं एक साथ मिलकर के, ठीक है, एक बड़ा यूनियन बनाते हैं बेसिकली, जैसे कि यूएस ने बनाया, यूएस, यूएस ने बनाया, ठीक है। सेकंड केस में, सेकंड केस में एक बिग यूनिटरी स्टेट होता है जो कि, अ, इन, जो कन्वर्ट होता है into federation by granting autonomy to the provinces to promote regional interest, जैसे कि कनाडा। देखो यहाँ पर यूएसए में क्या हुआ था, USA first and the oldest federation in the world है, ये बात याद रखना आपको। बेस्ट फेडरल मॉडल अगर देखना है आपको तो आप यूएसए का मॉडल देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ 1787 में ये सब जो है आपके लिए इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ये वर्ल्ड हिस्ट्री के तौर पर जो है बाद में बताऊंगा मैं आपको। एक सीरीज चल रही है उसके अंदर जो है यहाँ बता रहा हूँ मैं एनसीईआरटी की मैं, ठीक है। जैसे कि देखो, अ, यूएसए में 50 स्टेट्स है, पहले 13 स्टेट्स हुआ करते थे, जो 13 कॉलोनीज थी, है ना, जो कि को-, कोस्ट, जो आपके ईस्टर्न कोस्ट ऑफ यूएसए और नॉर्थ अमेरिका के मैप पर है, ठीक है। कैनेडियन फेडरेशन क्या है, यहाँ पे पहले 10 प्रोविंस, अब, अब टेन, 10 प्रोविंसेस हैं, पहले 4 थी, अब देखो यहाँ पर पहले 4 थी, अब 10 है, यहाँ पर डिसइंटीग्रेशन हो रहा है, ठीक है। लेकिन यूएसए में इस तरीके से नहीं हुआ है, यूएसए में इंटीग्रेशन हुआ है, जिस 13 कॉलोनीज थी डिफरेंट डिफरेंट छोटी छोटी, ठीक है, अ, जैसे कि आपके पेंसिल्वेनिया, ठीक है, और इस तरीके से काफ़ी सारे थे। उन सब ने मिलके एक यूनियन बनाया, ठीक है, जैसे कि नॉर्थ अमेरिका और जो बाद का जो पार्ट था, जब अब्राहम लिंकन आए उसके टाइम पे जब साउथ जो part, southern part of the northern America था वो बाद में इंक्लूड हुआ, ठीक है। सो फिर जाकर के इंडिया यूएसए एक यूनाइटेड स्टेट बना। अमेरिकन रेवोल्यूशन जो 1775 में हुआ था, उसके बाद जो अमेरिकन वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस था, ठीक है, जो सिविल वॉर था एक्चुअली, अमेरिकन सिविल वॉर, तो उसकी प्रोसेस जो थी वो काफ़ी लंबी थी, इतना ईजी नहीं था एक फेडरेशन को कायम रखना, उसको बनाना। तो एक ने क्या, एक स्ट्रगल जो सेवनटीन एटी सेवन में हुआ उसको अमेरिकन रेवोल्यूशन बोलते हैं, है ना। जब ये फेडरल फेडरेशन बना उसके बाद इसको अच्छे से मजबूती दी गई बाय द अब्राहम लिंकन। अब इंडिया में जो कॉन्स्टिट्यूशन मेकर थे हमारे, उन्होंने इस वाले मेथड, इस वाले मॉडल को क्यों चुना? बिकॉज दो रीज़न दिए उन्होंने। पहला, the large size of the country, है ना, दूसरा सोशो कल्चरल डाइवर्सिटी इतनी ज़्यादा थी हमारे। अब फेडरल सिस्टम ही जो है is not only ensure the efficient governance of the country but it also ensure the national unity and the regional autonomy. Federal feature, federal model से ही हम जो है एक रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट गवर्नमेंट बना सकते हैं, ठीक है, जिससे कंट्री का यूनिटी एंड ऑटोनॉमी जो है रीजनल लेवल पे बना कायम रख सकें, ठीक, यस। हालांकि जो फेडरेशन वर्ड है Indian constitution में कहीं भी यूज़ नहीं किया गया। फिर से बोलता हूँ, फेडरेशन वर्ड Indian constitution में कहीं भी यूज़ नहीं किया गया है। इंस्टेड आर्टिकल वन में क्या बोला है, द कॉन्स्टिट्यूशन ने इंडिया को as a union of state बोला है, union of state. Doctor Bhimrao Ambedkar of course उनका एक फ्रेज है यूनियन ऑफ स्टेट का। क्यों इसके अंदर इन्होंने समझाया कि यूनियन ऑफ स्टेट क्यों इन्होंने प्रेफर किया ओवर फेडरेशन ऑफ स्टेट, जैसे कि यूनाइटेड स्टेट है। जी नहीं, इन्होंने कहा इसके दो रीज़न है। पहला, Indian federation is not a result of agreement among the states, जैसे कि अमेरिकन फेडरेशन है, वहाँ पे थर्टीन कॉलोनीज मिलकर के उन्होंने एक यूनाइटेड स्टेट बनाने की कोशिश करी है ना, बनाया भी सही। Next, the states have no right to secede from the federation. अब यहाँ पर यहाँ पर क्या, इसलिए हम बोलते हैं हमारे फेडरेशन को is a union but it is indestructible. So India is a India is a nation where the states have no power to secede from the union और अ कंट्री। तो ये कारण दिए दो, कौन ने? भीमराव अंबेडकर सर ने। Yes, so Indian federal system is based on Canadian model, Canadian model not on American model. इतना इंपॉर्टेंट जो ये लाइन है आपको हमेशा याद रखने की, इंडिया का जो फेडरल सिस्टम है ना वो कैनेडियन मॉडल पे बेस्ड है, ना कि अमेरिकन मॉडल पे। कैसे? जो कैनेडियन मॉडल में क्या आता है, एक स्ट्रॉन्ग सेंटर है, है ना। तो Indian federation resemble the Canadian federation, जैसे कि फॉर्मेशन में, फॉर्मेशन में जैसे कि हमने डिसइंटीग्रेशन के तौर पे इसको बनाया। फिर next, in its preference to term union over the federation, जैसे कि यूनाइटेड स्टेट है, है ना। एंड इट्स सेंट्रलाइजिंग टेंडेंसीज, जैसे कि ज़्यादा पावर किसके अंदर है, सेंटर के पास, ज़्यादा प्रोविजंस किस लिस्ट के अंदर है, सेंट्रल लिस्ट के अंदर।
अब यहाँ पर देखते हैं कुछ फीचर देखो फेडरल गवर्नमेंट के। देखो यहाँ पर बात आती है पहला the dual polity. Dual polity का मतलब क्या हुआ, देखो डुअल पॉलिटी का मतलब है यहाँ पर यूनियन है सेंट्रल लेवल पे, स्टेट है आपके पेरीफेरी पे, यानी यानी कि स्टेट लेवल पे। सो सॉवरेन पावर जो है पर्टिकुलरली इनको दी गई है in the field assign to them by the constitution, है ना। कॉन्स्टिट्यूशन ने डिफाइंड कर दिया सब कुछ। यूनियन गवर्नमेंट की जो मैटर कौन कौन से मैटर से डील करता है, नेशनल इंपॉर्टेंस की, जैसे कि जैसे कि sir ma'am defence, foreign affairs, currency, communication and so on, जो कि लिस्ट में मेंशन है फेडरल लिस्ट में, ठीक है, लिस्ट वन में। सेकंड आता है द स्टेट जो गवर्नमेंट है उनके पास जो है रीजनल और लोकल इंपॉर्टेंस के, जैसे कि public order, agriculture, health, land and local government etcetera, जो कि मेंशन है आपके लिस्ट टू में, ठीक है, जो है आपके स्टेट लिस्ट में, ठीक। नेक्स्ट आता है आपका written constitution. Constitution is not only written but also the lengthiest constitution है पूरे वर्ल्ड का। इतना बल्कि है कि इतना क्रिटिसिज्म भी सहा इन्होंने, है ना, इसी को लेकर के। सो बेसिकली क्या करता है कि ये जितने भी मिसअंडरस्टैंडिंग होगी ना पावर्स को लेकर के यूनियन एंड स्टेट के, तो उसको क्लेरिफाई करता है। तो रिटर्न कॉन्स्टिट्यूशन होना एक फेडरल स्टेट के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, राइट। थर्ड आता है division of power. Division of power वही बात मैंने बताया, यूनियन लिस्ट जिसके अंदर 98 सब्जेक्ट्स हैं, स्टेट लिस्ट जिसके अंदर 59 सब्जेक्ट्स हैं, एंड कॉन्करेंट लिस्ट जिसमें 52 सब्जेक्ट्स हैं। स्टेट की लिस्ट में से जो सब्जेक्ट्स हैं वो डिवाइड बेसिकली उनमें से लेकर के, ठीक है, उसका ट्रांसफर कर दिया गया यूनियन लिस्ट में और काफ़ी जो है कॉन्करेंट लिस्ट में। कॉन्करेंट लिस्ट जो है उस पर स्टेट एंड सेंटर दोनों ही जो है लॉ बना सकते हैं। एंड जो रेसिड्यूरी पावर होती है, यानी कि जो इन तीन लिस्ट के अंदर नहीं है, उसके अलावा जितनी पावर होगी ना वो सेंटर के पास है, ठीक है। सो रेसिड्यूरी पावर जो है वो सेंटर के पास है। मैंने जब आपको नाइनटीन थर्टी फाइव का एक्ट बताया था, समझाया था, उसके अंदर मैंने बताया था कि रेसिड्यूरी पावर्स किसके पास है, मुझे बताओ रेसिड्यूरी पावर किसके पास है, है ना। ये रेसिड्यूरी पावर का जो फीचर है ना बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। अब जैसे कि मोहम्मद अली जिन्ना है, उनके फोर्टीन पॉइंट्स हुए, उनके अलावा उन्होंने काफ़ी ज़्यादा फॉर्मूलाज दिए जब यहाँ पर इंडिपेंडेंस की बात कर रहे थे। सो उन्होंने कहा था कि जब स्टेट जो है उसको पा, उसके पास होनी चाहिए रेसिड्यूरी पावर्स, ठीक है, इस तरीके से। सो बहुत से जो है आइडियाज़ थे, तो मुझे बताना इसका आंसर 1935 एक्ट के अंदर रेसिड्यूरी पावर्स किसके पास थे। Next, supremacy of the constitution. अगर सुप्रीम कॉन्स्टिट्यूशन नहीं होगा, highest law of the land, तो ये जो लॉ इनेक्ट करेंगे by the centre and the states, इनके जो स्टेप्स रहेंगे प्रोविजन पे कॉन्फर्म करना चाहिए। कॉन्फर्म का मतलब होता है उनके अकॉर्डिंग जो है कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन जो प्रोविजंस हैं वो पत्थर की लकीर माने जाने चाहिए, उसी पे बेसिस आपको काम करना है, है ना।
नेक्स्ट फीचर है आपका फेडरल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट का रिजिड कॉन्स्टिट्यूशन। रिजिड कॉन्स्टिट्यूशन का मतलब इतना सा है कि देखो सुप्रीमेसी हमने पहले ही मान ली है ना, अब बात करेंगे इसके अमेंडमेंट की। क्या अमेंडमेंट करना इतना आसान है क्या? इंडिया का जो कॉन्स्टिट्यूशन है it is neither rigid nor जो है इतना सिंपल है, इतना कोई सिंपल नहीं है, लेकिन इतना रिजिड भी नहीं है, कर सकते हैं। हुए हैं अभी तक 105 अमेंडमेंट हो चुके हैं, ठीक है, यस। सो ये फेडरल फीचर का एक, फेडरल स्ट्रक्चर का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है। सो यहाँ पर सेंट्रल एंड स्टेट, अगर कोई मैटर पे अगर हम बात करें, अगर उस पर फेडरल क्वेश्चन आता है, फेडरल क्वेश्चन है, तो स्टेट की स्टेट की जो स्टेट से भी राय लेता है कोई, कौन आपका सेंटर, जिसको हम बोलते हैं special majority of the parliament, और जो half of the state state legislature से अप्रूवल उसका कराना ज़रूरी होता है, राइट। सो अगर कोई फेडरल क्वेश्चन आता है तब, वरना तो करा ही लेती है जो दोनों हाउसेज ऑफ द पार्लियामेंट है सेंट्रल में, वही बनाते हैं लोग। Yes, independent judiciary, independent judiciary होना एक फेडरल सिस्टम के अंदर बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन अगर इंडिपेंडेंट जुडिशरी की बात करता है, जिसको सुप्रीम कोर्ट हेड करता है, और सुप्रीम हमारी इंटीग्रेटेड जुडिशरी है बेसिकली, सुप्रीम कोर्ट हेड है, हाई कोर्ट स्टेट लेवल पर है, और इनका जुडिक्शन आपके जो है वेल डिफाइंड है। सो सेंटर के बीच में जो डिस्प्यूट्स हैं उनको कौन देखता है? आपके सुप्रीम कोर्ट देखती है, है ना। सो इस तरीके से इनका जुरिडिक्शन जो है वेल डिफाइंड है। The constitution contains various measures, जैसे कि आ, आपके जजेस की क्या टेन्योर होगा, उसकी सिक्योरिटी, फिक्स सर्विसेज कंडीशन, ये सब जो है एक इंडिपेंडेंट जुडिशरी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यानी कि सबसे इंपॉर्टेंट ये बात होती है कि इंडिपेंडेंट जो इंडिपेंडेंस ऑफ द जुडिशरी है वो स्टेट के फेवर में ना हो, सेंट्रल के फेवर में ना हो, किसी गवर्नमेंट स्पेसिफिक के फेवर में ना हो, इस तरीके से, right. So federal form of government में एक ये आपका फीचर था। नेक्स्ट आता है आपका बाई कैमरलिज्म। बाई कैमरलिज्म मतलब अगर आपके लेजिस्लेचर हैं तो दो हाउस होना वहाँ पर ज़रूरी है, राइट। तो इसको हम बोलते हैं बाई कैमरलिज्म। एक होता है यूनी कैमरलिज्म जिसमें एक हाउस ही होता है, जैसे चाइना में है। सो कॉन्स्टिट्यूशन प्रोवाइड हमारे यहाँ पे दो तरीके, दो हाउसेस। अब अपर हाउस जो है राज्यसभा, ठीक है, नेक्स्ट है द लोअर हाउस जिसको बोलते हैं लोकसभा। सो राज्यसभा में इंडियन फेडरेशन के जो स्टेट्स हैं उनको रिप्रेजेंट करती है, लोकसभा में पीपल के रिप्रेजेंटेशन आते हैं एज अ होल। सो यहाँ पर दो तरीके के हम कहें कि यहाँ पर रिप्रेजेंटेशन किसका, स्टेट्स का, राज्यसभा के थ्रू, ठीक है। सो यहाँ पर फेडरल फीचर आपको देखने को मिलेगा, है ना। तो एक फेडरल इक्विलिब्रियम बना रहता है यहाँ पर by protecting the interest of states against the under interference of the centre. अब यहाँ पर हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के कुछ यूनिटरी फीचर्स भी हैं, वो भी देख लो, अच्छी बातें पढ़ी है तो ये भी सुनो, ठीक है। सो Indian constitution में कुछ यूनिटरी और नॉन फेडरल फीचर्स भी हम यहाँ पर देखेंगे। पहला, स्ट्रॉन्ग सेंटर। सेंटर बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है हमारे। डिवीजन ऑफ द पावर जो है वो इन इनइक्वल इनइक्विटेबल है, राइट।
अगर हम फेडरल एंगल, फेडरल एंगल से देखें, पहला यूनियन लिस्ट में जो सब्जेक्ट्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा है स्टेट लिस्ट से, ऑलमोस्ट दुगना ही है। सेकेंडली इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट्स किस किस लिस्ट में, यूनियन लिस्ट में। थर्डली जो सेंटर है ना उसके पास ओवरराइडिंग अथॉरिटी है कि वो कॉन्करेंट लिस्ट में बेसिकली है ना, क्योंकि सेंट्रल ने अगर कोई रूल बनाया तो और उसी मैटर पे अगर स्टेट ने रूल बनाया तो किसका लॉ प्रिवेल करेगा, ऑफ कोर्स यूनियन का, है ना। फाइनली जो रेसिड्यूरी पावर है वो भी सेंटर के पास है, लेकिन यूएस में ऐसा नहीं है, they are vested in the states, ठीक है, रेसिड्यूरी पावर्स स्टेट्स के पास है। Thus the constitution has made centre very strong, तो it is one of the unitary feature. Second, state is not मतलब बेसिकली इनडिस्ट्रक्टिबल। यहाँ पर जैसे कि बहुत से अलग फेडरेशन है, जैसे कि यूनाइटेड स्टेट्स, इंडियन स्टेट्स में जो है वो टेरिटोरियल इंटीग्रिटी नहीं है, हमारे स्टेट्स को टेरिटोरियल इंटीग्रिटी नहीं है, ठीक है। तो पार्लियामेंट जो है can be unilateral action change कर सकती है कोई भी स्टेट का एरिया, बाउंड्रीज, उसका नेम तक भी चेंज कर सकती है। बस उन एक सिंपल मेजोरिटी की ज़रूरत है और कोई भी पास करा के ले जाएंगे, सिंपल मेजोरिटी, अमेंडमेंट की भी ज़रूरत नहीं है इसके अंदर, ठीक है, और कोई स्पेशल मेजोरिटी की भी ज़रूरत नहीं है। सो इंडियन फेडरेशन जो है एक indestructible union of destructible states है, यानी कि स्टेट्स को डिस्ट्रक्ट किया जा सकता है बाय द यूनियन ओनली, बाकी अगर कोई हाथ भी लगा दे तो, तो फिर ठीक है, समझ सकते हो आप। So the American federation, American federation जो है on the other hand is described as the an indestructible union of indestructible states. इसलिए ही तो इसको द बेस्ट फेडरल मॉडल बोला जाता है पूरे वर्ल्ड में। क्या? USA. Next, next unitary feature है सिंगल कॉन्स्टिट्यूशन। अनलाइक यूएसए और फेड, जो USA फेडरेशन है, यहाँ पर सिर्फ एक ही कॉन्स्टिट्यूशन है, पहले दो थे <laughs> आपको पता है। uh, अंदर uh, जो आपके आर्टिकल 370 है उसके अंदर 350 ए प्रोविजन भी था और आपके जम्मू कश्मीर का कॉन्स्टिट्यूशन भी था, अब उसको हटा दिया गया है ना, अब it is now null and void. अब इसके अंदर क्या होगा कि इंडिया में जो पावर है वो स्टेट्स को एक ही कॉन्स्टिट्यूशन देता है, स्टेट को भी और सेंटर को भी। सो स्टेट्स के पास खुद का कॉन्स्टिट्यूशन नहीं है, तो स्टेट एंड सेंटर एक सिंगल फ्रेमवर्क के अंदर काम करेंगे, सिंपल। ओनली एक्सेप्शन है was the case of Jammu Kashmir, जो कि अब खत्म हो चुका है टोटली, है ना। सो स्टेट के पास अपना कोई कॉन्स्टिट्यूशन रखने का हक नहीं है, है ना। नेक्स्ट आता है फ्लेक्सिबिलिटी ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। ये भी एक तरीके का यूनिटरी फीचर है कि जो कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट किए जाते हैं बहुत ही लेस रिजिड है than what is found in other federation, जैसे यूएसए। यूएसए में कितने अमेंडमेंट हो चुके हैं आज तक मुझे बताओ नीचे कमेंट सेक्शन में, यू विल बी शॉक्ड, क्योंकि उनको आज़ाद हुए तो काफ़ी साल हो गए, 1787 से अगर आप देखें, सो आज काफ़ी साल हो गए, 2021, कितने अमेंडमेंट हुए हैं उनके बताओ। इंडिया, इंडिया देखो यहाँ पर 105 अमेंडमेंट करके बैठे हम इसलिए लास्ट 75 ईयर्स में। Yes, so the bulk of the constitution can be amended by unilateral action of the parliament. Parliament ही कर लेती है पूरे अमेंडमेंट, सिंपल मेजोरिटी हो चाहे स्पेशल मेजोरिटी हो, अच्छी गवर्नमेंट के पास स्ट्रेंथ है पार्लियामेंट में, हाउसेज में, so they can easily be amended any article और any provision of the constitution.
कोई भी स्टेट इंडिया में जो है वो अमेंडमेंट कर सकता भी नहीं है, ठीक है, पावर ही नहीं है। लेकिन यूएसए में ऐसा नहीं है, स्टेट जो है वो अमेंडमेंट प्रपोज कर सकते हैं कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर, ठीक है। Next, no equality of the state representation. State की बेसिकली रिप्रेजेंटेशन में यहाँ पर इक्वालिटी नहीं है। कैसे कि देखो राज्यसभा में अगर हम बात करें on the basis of population होती है, यानी कि जिस स्टेट की ज़्यादा पॉपुलेशन उसके ज़्यादा रिप्रेजेंटेटिव, ठीक है, वो सब डिलिमिटेशन कमीशन का काम है। अ, देखो अब जैसे, अ, इंडिया में जो है राज्यसभा में एक से लेकर के इकतीस तक जो आपके राज्यसभा मेंबर्स वेरी करते हैं, सबसे ज़्यादा कहाँ के हैं मुझे बताओ, ठीक है, अ, राज्यसभा में एम पीज। नेक्स्ट यूएसए में ऐसा नहीं है, वहाँ पे, अ, इक्वालिटी ऑफ द रिप्रेजेंटेशन है स्टेट्स में, जैसे कि अपर हाउस में वहाँ का जो है उसमें जो है सौ मेंबर्स हैं और two state, two members from each states वहाँ पर आते हैं representative. So this principle is regarded as a safeguard for small states, ठीक है। सो जो कि अमेरिकन सिस्टम में है, यहाँ पर नहीं है इंडिया में, हमारे यहाँ पर पॉपुलेशन के आधार पर है, ठीक। Next, emergency provisions. Emergency provision जो है वो कॉन्स्टि-, वो हमारे सेंट्रल को यूनिटरी बना देती है हंड्रेड परसेंट। सो इसमें तीन तरह की इमरजेंसीज है, national, state and financial. So यहाँ पर क्या होता है, सेंट्रल गवर्नमेंट जो होती है वो पूरी पावरफुल हो जाती है, ऑल पावरफुल, एंड स्टेट जो है वो टोटली कंट्रोल, किसके कंट्रोल में आता है, सेंट्रल के, ठीक है। अब इस तरीके के जो <laughs> हम कहते हैं कि प्रोविजंस हैं वो किसी और फेडरेशन में नहीं पाया जाता, सिर्फ इंडिया ही ऐसा स्पेशल फेडरेशन है। नेक्स्ट है आपका सिंगल सिटीजनशिप। सिटीजनशिप काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन उठाया है उस पर आजकल, C A A, N R C ये सब, ठीक है, वो मैं आपको जो है समझा दूंगा सेपरेट लेक्चर्स पे। So in spite of dual polity, constitution जो है हमारा वो जैसे कि कनाडा में है, adopted the system of single citizenship. यहाँ पे ऐसा नहीं है, जैसे कि यूएसए में क्या है, डुअल सिटीजनशिप है, है ना, यूएसए, स्विट्जरलैंड, ऑस्ट्रेलिया, वहाँ पर डुअल सिटीजनशिप, यानी कि आप नेशनल सिटीजन तो हैं ही, लेकिन स्टेट सिटीजन पहले हैं, ठीक है। सो इंडियन सिटी, इंडियन सिटीजनशिप है, उस स्टेट की कोई सिटीजनशिप नहीं है इंडिया में, ठीक है। आप कहीं भी जा सकते हैं, कितना भी जो है all over the country totally free है, फंडामेंटल राइट भी आपका, right to travel and profess. So यहाँ पर जो है आपका नेक्स्ट आता है आपका इंटीग्रेटेड जुडिशरी इंडिया में। इट इज़ ऑल्सो आपका क्या हो गया, फीचर ऑफ फेडरल, लेकिन यहाँ पर हम बात कर रहे हैं यूनिलेटरल, जो आपके यस यूनिलेटरल फीचर्स हैं हमारे फेडरल कॉन्स्टिट्यूशन की। सो Indian constitution में क्या होता है, इस्टेब्लिश इंटीग्रेटेड जुडिशियल सिस्टम, जैसे कि सुप्रीम कोर्ट टॉप पर है, स्टेट हाई कोर्ट जो है उसके नीचे आते हैं, फिर आपके जो सबऑर्डिनेट कोर्ट्स हैं उसके भी नीचे आते हैं, राइट। वो हम डिस्कस करेंगे डिटेल में। So single system of court enforces both central laws and as well as state laws. ठीक है, यूएसए में ऐसा नहीं है, यूएसए में वहाँ पर डबल सिस्टम ऑफ कोर्ट्स हैं, जहाँ पर फेडरल लॉज जो है वो फेडरल जुडिशरी भी होते हैं और स्टेट लॉज जो आपके स्टेट जुडिशरी फॉलो करवाती है। और इन्फोर्स कराती है, राइट। नेक्स्ट आता है आपका all India services. All India services को भी एज अ यूनिटरी फीचर ही देखा जाता है, ठीक है, अभी से नहीं काफ़ी सालों से। यूएसए में जो फेडरल गवर्नमेंट है एंड स्टेट गवर्नमेंट है have their separate public services. India में भी है लेकिन वहाँ पर टोटली सेपरेटेड है। इंडिया में अगर हम बात करें तो central and state have their separate public services, but in addition there are all India services. यहाँ पर ये बात होती है ऑल इंडिया सर्विसेज, जैसे कि I A S, I P S and I F S. अब इसमें क्या है, जो कि सेंट्रल और स्टेट दोनों में कॉमन है। सो, अब यहाँ पर अगर आप स्टेट पी सी एस के या फिर आप जो है यूपीएससी के मान लो, चलो यूपीएससी civil services की एग्जामिनेशन देंगे तो उसके अंदर आप जो सर्विसेज की यहाँ पर प्रेफरेंस देने की बात आती है तब आप उसमें देखोगे ऑल इंडिया सर्विसेज तीन ही है हमारे पास। उसके अलावा जितने भी है वो सेंट्रल सर्विस, सेंट्रल सर्विसेज है, ठीक है। आईआरएस भी आपका सेंट्रल सर्विस ही है, आईआरएस इंडियन रेवेन्यू सर्विसेज। अब जो ये ऑल इंडिया सर्विसेज के जो मेंबर्स होते हैं उनको जो है रिक्रूट एंड ट्रेन कौन करता है, सेंटर, है ना। एंड फिर और उनका एक अल्टीमेट कंट्रोल भी होता है, लेकिन इनका जो बेसिकली सर्विसेज जो है कहाँ पर देते हैं, ये स्टेट्स में देते हैं। So this service violate the principle of federalism under the constitution, ये कहा गया है। और यस, काफ़ी सारे जो आगे हम पढ़ेंगे जो हमारे कमीशंस काफ़ी सारे बैठे हैं, ठीक है, तो उस टाइम पे ये भी सजेस्ट किए गए थे कमीशंस की रिपोर्ट के अंदर कि ऑल इंडिया सर्विसेज को जो है उनको एलिमिनेट कर दो या फिर उनको हटा दिया जाए, ठीक है, इंडियन एडमिनिस्ट्रेशन सिस्टम के अंदर, <laughs> ठीक है। सो यस, ऐसी ऐसी बातें। So integrated audit machinery, it is also part of a unitary feature of a constitution. जैसे कि आपके कैग हैं, हाँ हमारे कैग हैं, comptroller and auditor general of India, ये highest, one of the highest IAS officer रहते हैं, है ना। सो अकाउंट जो है of not only of central but state के भी ये जो है ऑडिट करते हैं, ठीक है। स्टेट्स के अकाउंट भी कौन ऑडिट करता है, आपके कैग, बट इनकी अपॉइंटमेंट रिमूवल कौन करता है, प्रेसिडेंट, और स्टेट से पूछते भी नहीं है इन, इन अपॉइंटमेंट के बारे में, ठीक है। So hence this office restricts the financial autonomy of the state, ये बात है। अब अमेरिकन, अमेरिकन कॉम्प्ट्रोलर जनरल ऐसा नहीं है, वहाँ पर स्टेट्स का जो ठीक है ऑडिट्स है वो नहीं करता वो, उसमें कोई पार्टिसिपेशन नहीं है उसका। नेक्स्ट आता है आपका parliament's authority over the state list. यहाँ पर अगर हम बात करें सो पहले इतना लिमिटेड जो चीज़ें हैं वो दे रखी है, लेकिन उन पर भी एक्सक्लूसिव राइट नहीं है स्टेट्स का, जितने भी सब्जेक्ट्स हैं स्टेट लिस्ट के अंदर। पार्लियामेंट के पास इतनी पावर है कि वो कोई भी स्टेट लिस्ट के सब्जेक्ट पर जो है आ, क्या कर सकती हैं, लॉ बना सकती हैं। लेकिन कब, जब राज्यसभा एक रेजोल्यूशन पास करेगा कि नेशनल इंटरेस्ट के अंदर इस वाले स्टेट सब्जेक्ट पर्टिकुलर उस पर अगर पार्लियामेंट को लॉ बनाना चाहिए तो राज्यसभा ही रेजोल्यूशन पास करेगा, और अगर उसके ऊपर कोई और लॉ बने हुए हैं स्टेट में तो उन सबको रद्द कर दिया जाएगा। और किसको प्रिवेल, सबसे कौन सा लॉ प्रिवेल करेगा, सेंटर का। सो, बिना किसी अमेंडमेंट के कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर स्टेट लिस्ट में भी जो है जो है क्या बना, पार्लियामेंट लॉ बना सकती है, right. Appointment of the governor, governor का अपॉइंटमेंट हम हमेशा से जो हम कह सकते हैं कि गवर्नर वाले जो सिस्टम है, गवर्नर सिस्टम के हमेशा से ही सेंट्रल की हम कहें कि जो स्टेट्स के द्वारा इसको काफ़ी क्रिटिसाइज़ किया जाता है। It's against the autonomy of the state, ऐसा कहा जाता है स्टेट्स के द्वारा। गवर्नर जो है वो हेड ऑफ द स्टेट होता है, जैसे प्रेसिडेंट होता है, हाँ, कहाँ पर हेड होता है, हेड ऑफ द स्टेट, यानी कि इंडियन स्टेट का हेड कौन है, हमारे प्रेसिडेंट। लेकिन जो इंडिया के अंदर स्टेट्स हैं उसका हेड है गवर्नर, ठीक है। अपॉइंट कौन करता है, प्रेसिडेंट, और ऑफकोर्स जो है कैबिनेट, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर, यही जो है रिकमेंड करते हैं। प्लेजर ऑफ द प्रेसिडेंट के अंदर के अंदर ये ऑफिस होल्ड करता है, राइट। अब ये ही also acts as a agent of centre, काफ़ी बार ये देखा गया है। थ्रू हिम सेंटर जो है एक्सरसाइज करता है, बेसिकली पावर्स को कंट्रोल करने की कोशिश करता है स्टेट्स को। अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन में ऐसा नहीं है, uh, वहाँ पर जो हेड है वो इलेक्टेड होता है in the states. So in this respect Indian adopted Canadian system, अभी हमने डिस्कस भी किया। नेक्स्ट फीचर है आपका integrated election machinery. Integrated election machinery, जिस तरीके से इलेक्शन कमीशन है हमारा, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ही इलेक्शन कराता है कहाँ पर, central legislature as well as state legislature, ठीक है। तो स्टेट और सेंट्रल के कौन कराता है elections, election commission of India. हालाँकि स्टेट इलेक्शन कमीशन भी है हमारे यहाँ पर जो कि पंचायत के इलेक्शन कराता है, ठीक है। बट सो ये जो बॉडी है वो प्रेसिडेंट के द्वारा कॉन्स्टिट्यूट की जाती है, स्टेट का कोई रोल नहीं है इसके अपॉइंटमेंट में। सो यस, यानी कि अगर उसके मेंबर्स को अपॉइंट किया जाए, रिमूव किया जाए, तो वो प्रेसिडेंट करता है। On the other hand USA में ऐसा नहीं है कि वहाँ पर सेपरेट बेसिकली मशीनरीज हैं, अगर फेडरल और स्टेट लेवल पर हम क्या है इलेक्शन कंडक्ट कराएँ, ठीक है, यूएसए में। नेक्स्ट आता है आपका जो लास्ट है, देखो वीटो ओवर स्टेट बिल्स। अगर governor is empowered to reserve the bill of certain types of bills pass by the state legislature. अगर गवर्नर को लगता है कि अगर कोई लॉ जो स्टेट लेजिस्लेचर के द्वारा बनाया गया है अगर वो वायलेट करता है कॉन्स्टिट्यूशन को, ठीक है, बेसिक स्ट्रक्चर को, तो वो रिजर्व करके रख सकता है इस तरीके के बिल्स को फॉर द कंसिडरेशन और consent of the president. President उसको फिर जो है उस पर क्या कर सकता है, अपना असेंट दे सकता है, है ना, और वीटो भी कर सकता है। हम प्रेसिडेंट के बारे में आगे पढ़ेंगे, ठीक है। Not only in the first instance, basically the president जो है वो एब्सोल्यूट वीटो, यानी कि इंडिया के प्रेसिडेंट के पास सस्पेंसिव वीटो नहीं है, ठीक है। और ठीक है, स्टेट बिल्स के ऊपर एब्सोल्यूट वीटो है, चाहे तो वो इसको कंसेंट दें चाहे ना दें। बट यूएसए में ऐसा नहीं है, ऑस्ट्रेलिया में भी ऐसा नहीं है कि states are autonomous within their fields and there is no provision for any such reservation. लेकिन इंडियन गवर्नर के पास ये पावर है कि वो जो है प्रेसिडेंट की कॉन्सेंट के लिए जो है बिल को रिजर्व कर सकते हैं।
अब थोड़ा सा जो है क्रिटिकल इवैल्यूएशन करके देखते हैं जो हमारे फेडरल सिस्टम है। तो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया जो है वो जो ट्रेडिशनल फेडरल सिस्टम से जो सालों से चलते हुए आ रहे थे इंडिया के पहले, जैसे कि यूएसए, स्विट्जरलैंड, ऑस्ट्रेलिया, उससे काफ़ी ज़्यादा अलग है, उससे डेविएशन किया हमने, ठीक है, और काफ़ी ज़्यादा यूनिटरी फीचर्स भी हैं। सो सेंट्रल के फेवर में माना जाता है इसको। सो काफ़ी ज़्यादा जो चैलेंज किया गया इस वाले federal character of Indian constitution को। पहले आता है आपके केसी वियर है, उन्होंने कहा है कि जो Indian constitution है is a quasi federal constitution है, ठीक है, Indian constitution is a quasi federal. So he remarked that जो Indian constitution is a unitary state with subsidiary federal features rather than federal state with a subsidiary unitary features, यानी कि हमारे डोमिनेंस किसका है, यूनिटरी फीचर्स का, और जो फेडरल फीचर्स है वो सब्सिडरी है, ये कहता है केसी वियर है। नेक्स्ट आता है आपके क्रिटिस, क्रिटिक जो है वो है के संथानम। उन्होंने दो फैक्टर दिए हैं इस तरीके की यूनिटरी बेसिस के, बायसेस के बेसिकली, कि पहला है कि the dominance of the centre in the financial sphere, यानी कि जो स्टेट है वो डिपेंड करते हैं सेंट्रल ग्रांट्स पर, उनके पास कोई अपनी इंडिपेंडेंट फाइनेंशियल मशीनरी नहीं है, ये इनका कहना था। सेकंड इनका कहना है कि इमरजेंस ऑफ आपके पावरफुल प्लानिंग कमीशन, उस टाइम पे जो अर्स्टवाइल प्लानिंग कमीशन था जो कि पूरी डेवलपमेंट प्रोसीजर को बेसिकली कंट्रोल करता था उस टाइम पे। सो, इन्होंने कहा कि India has practically function as a unitary state though the union and the state have tried to function formally legally as a federation. Next आते हैं आपके पॉल एप्पलबाय, और जो उन्होंने इंडियन सिस्टम को एक्सट्रीमली फेडरल कहा है। मॉरिस जॉन्स जिन्होंने कहा है कि जो इंडियन federalism है वो बार्गेनिंग federalism है। आइवर जेनिंग्स तो सबसे जो है बड़े क्रिटिक और हम कहेंगे एनालिटिकल अंडरस्टैंडिंग रखते थे Indian constitution की। इन्होंने कहा कि federation with strong centralising tendency, Indian constitution को स्ट्रॉन्ग जो आपके federation with strong centralising tendencies, क्योंकि देखो Indian constitution mainly federal है with unique safeguards for enforcing national unity and growth, ये हमारे लिए मेन फोकस की बात थी। ग्रैनविल ऑस्टिन कहते हैं कि इंडियन federalism जो है वो कोऑपरेटिव federalism, यानी कि जो बातें कर रहे हैं ना कि स्टेट गवर्नमेंट वीक हो जाएगी, ये सब कुछ भी नहीं है, ठीक है। सो उनका ये कहना था। इन्होंने कहा कि Indian federation is a new kind of federation to meets India's peculiar needs. क्यों डेविएट किया हम लोगों ने? अभी हमने यहाँ पर देखा कि इंडियन जो हमारा फेडरल सिस्टम है डेविएट कर गया ट्रेडिशनल, क्योंकि उनके जो ट्रेडिश उनके जो ट्रेडिशनल फीचर्स हैं federalism के इंडियन सिस्टम और इंडियन सोसाइटी के अंदर फिट नहीं होंगे। यही तो सबसे बड़ी सोच थी हमारे कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स की एंड भीमराव सर अंबेडकर सर की। अब भीमराव अंबेडकर सर ने यहाँ पर बात करी कि कॉन्स्टिट्यूशन जो है फेडरल कॉन्स्टिट्यूशन है, is as much as it establish a dual polity. Union जो है वो is not a league of state, यानी कि है ना, बल्कि united in a loose relationship, nor are the states under the agencies of the union. ठीक है ना, स्टेट जो है वो कोई एजेंसी नहीं है यूनियन के अंदर, ये सब पार्ट, ये बराबर बराबर जो है पार्टिसिपेटर्स हैं, ना कि सिर्फ mere watchers, right. Driving powers from it, both union and states are created by the constitution. तो हमारी ये पावर जो है ना, अथॉरिटी स्टेट की और सेंट्रल की, कॉन्स्टिट्यूशन से ले रहे हैं, ना कि एक दूसरे से, है ना। इन्होंने फिर कहा कि जो हमारा federalism है could be both unitary as well as federal according to the time का जो और सर्कमस्टांसेस की नीड होगी। इन्होंने कहा कि यहाँ पर बेसिकली उन पर क्वेश्चन उठाया गया कि ओवर सेंट्रलाइजेशन किया जा रहा है, तो उन्होंने यहाँ पर बहुत ही अच्छे से समझाया इस बात को, और उन्होंने कहा, मैं शॉर्ट में बता देता हूँ आपको कि यहाँ पर वेल डिफाइंड जो है आपके फेडरल फीचर्स हैं, फेडरल प्रिंसिपल्स हैं, जिनके आधार पर हमारा federalism का जो कॉन्सेप्ट है वो यहाँ पर डिपेंड करता है, लाई करता है। सो सेंटर एंड स्टेट के बीच में जो जो पार्टीशन किया गया है अथॉरिटी का, ये कॉन्स्टिट्यूशन देता है, ना कि कोई लीगल और स्टेटिस्टिकल है। ठीक है, तो ये आपका क्या है, कॉन्स्टिट्यूशन का द्वारा दिया गया अथॉरिटी है सेंट्रल स्टेट के बीच में, तो ओवर सेंट्रलाइजेशन की तो बात ही नहीं आती है। बात ये कहता है कि the central can not by it by its own will, अपनी मर्जी से ये नहीं कर सकता कि वो जो ये पार्टीशन किया गया है अथॉरिटी का उसको हटा दें, ना ही जुडिशरी कर सकती है। एक केस हुआ था बोमाई केस 1994, इसको हम डिटेल में देखने वाले हैं। ठीक है, हमारी जो important judgement that transform India की सीरीज है, नहीं देखी अब तक तो जाकर के देखना, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो, राइट। सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया और डिक्लेयर कर दिया कि जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन फेडरल है और फेडरल फीचर्स जो हैं, federalism जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन का बेसिक फीचर है, ठीक है, तो अब तो कोई हटा ही नहीं सकता इसको, बेसिक फीचर है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का, क्या, federalism. तो ये बात इसके अंदर आई, उन्होंने समझाया कि जो स्टेट्स हैं वो सिर्फ सैटेलाइट्स नहीं है बल्कि, और या फिर एजेंट्स नहीं है सिर्फ सेंटर के, बल्कि इक्वल इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस रखते हैं जिनको अथॉरिटी कॉन्स्टिट्यूशन देता है। ठीक है, हम कहें अगर ये ये कहें कि जो federalism इंडिया के अंदर है वो एक कॉम्प्रोमाइज़ को रिप्रेजेंट करता है किन के बीच में, ये basically between the two following conflicting considerations हैं, uh, जो कि एक सुप्रीम कोर्ट के केस uh, के अंदर बताया गया कि normal division of the powers under which state enjoys autonomy within their own spheres. एक तो ये क्वेश्चन है। सेकंड क्वेश्चन क्या है, दूसरा क्वेश्चन आता है need of national need need for national integrity and strong union government under exceptional circumstances, इसको डिफाइन किया गया जगह जगह, राइट। अब देखो यहाँ पर इतना कुछ हुआ, अब हमारे जो इंडियन पॉलिटिकल सिस्टम है उसकी वर्किंग के अंदर हमको काफ़ी ज़्यादा फेडरल स्पिरिट देखने को मिलती है। कैसे सर एंड मैम, आप मुझे सबूत दो। बिल्कुल आपको सबूत और एग्जाम्पल दिए जाएंगे यहाँ पर। देखो पहला, जो टेरिटोरियल डिस्प्यूट्स होते हैं स्टेट्स के अंदर, जैसे कि आपके महाराष्ट्र एंड कर्नाटका के ऊपर पास था बेलगांव को लेकर के, इसका रिजोल्व है ना। सेकंड, जो डिस्प्यूट्स होते हैं स्टेट्स के ओवर रिवर वाटर, जैसे कि कर्नाटका, तमिलनाडु के है कावेरी वाटर से रिलेटेड। सो ये सब फेडरल स्पिरिट से ही तो, ठीक है, इंस्पायर्ड है, ठीक है। Next, the emergence of regional parties, कैसे रीजनल पार्टी बन जाएगी भैया अगर सिर्फ और सिर्फ यूनिटरी फीचर होगा तो, ठीक है। एंड, अ, जो पावर में भी उनका जो है कितना बड़ा रोल होता है, है ना, सेंटर तक। स्टेट में तो वो गवर्नमेंट बनाए बैठे हैं, ठीक है, जैसे कि ओडिशा, वेस्ट बंगाल, आंध्र प्रदेश, ये सब रीजनल पार्टीज है जो रूल कर रही है, तमिलनाडु, है ना। Next, creation of new states to fulfil the regional aspirations, ठीक है, ये जो बेसिकली जैसे कि मिजोरम हुआ, झारखंड हुआ, ये सब। Next, demand of states for more financial grants from the centre to meet their developmental needs. Centre अब सेंटर से ज़्यादा मांगे की जाने रखती जा, जाते हैं बेसिकली स्टेट्स के द्वारा, जो कि इनको ग्रांट्स के तौर पर जो है बढ़ाए जाएँ, ठीक है। अब उसके बारे में अलग फाइनेंस कमीशन की हम बात करेंगे आगे आने वाले लेसन पर। Next, assertion of autonomy by the states and their resistance to the interference from the centre. Resist करते ही हैं बेसिकली, केस भी कर दिया इतनी बार तो। Supreme Court's imposition of several procedural limitation on the use of article 356, यानी कि जो प्रेसिडेंट रूल लगाया जाता है स्टेट्स के अंदर बाय द सेंटर, इस पे भी सुप्रीम कोर्ट ने काफ़ी ज़्यादा इंपोजिशन किया। ये सब फेडरल फीचर्स हैं, फेडरल स्पीड से इंस्पायर्ड है। तो इस तरीके से आपके वाला चैप्टर खत्म होता है। अगले लेसन में देखेंगे सेंटर स्टेट रिलेशंस, क्या रिलेशन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है वाला चैप्टर, ठीक है। तो मिस मत करना और देखना। मिलते हैं अगले लेसन में, जब तक के लिए stay tuned and one nice day.